नमस्कार दोस्तों, मैं uday mehra आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, मार्केट कल क्या करेगी, निफ्टी ऊपर नीचे, स्टॉक्स, इंडिकेटर, सेटअप, ये सब बातें हम लोग इस चैनल पे डेली करते हैं। लेकिन आज का ये वीडियो स्पेशल है। आज के इस वीडियो में हम लोग बातचीत करेंगे उस मकसद की जिससे आप मुझसे जुड़े हैं। फाइनली हम लोग इस चैनल पे हैं कि how to succeed in stock market, stock market से पैसा कमाया कैसे जाए। अगर मैं बात करूं दोस्तों stock market में सक्सेस रेशियो की, तो सच्चाई यही है कि stock market में पाँच परसेंट से भी कम लोग हैं जो पैसा कमाते हैं। तो हमारा सबका टारगेट यही है कि हम किस तरह उस पाँच परसेंट के अंदर आएँ या फिर अगर हम हैं तो बने रहें। यानी अगर सौ लोग मार्केट में हैं तो सिर्फ पाँच पैसा कमाएंगे। तो हमें कुछ ऐसा मालूम होना चाहिए, कोई ऐसा सेटअप, कोई ऐसा टैलेंट, कोई ऐसी लर्निंग कि हम उस पाँच के अंदर आ सकें। अगेन मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, लेकिन सच्चाई बताना आपसे मेरा काम है, ताकि आप उसकी तरफ जो एफर्ट रिक्वायर्ड है उस पाँच परसेंट के अंदर आने का, उसकी तरफ अपना कदम बढ़ाएं। तो सच्चाई यही है कि मार्केट में पाँच परसेंट लोग पैसा कमाते हैं। दूसरी बात दोस्तों, मार्केट में मैं किसी भी ऐसे शख्स को नहीं जानता जिसने मार्केट में नुकसान ना खाया हो कमाना चालू करने से पहले। हमेशा इंसान अपनी गलतियों से सीखता है और गलती किए बगैर कोई सीख ही नहीं सकता मार्केट। तो नुकसान सबने खाया है। अगर आपने नुकसान खाया है, आप सोच रहे हैं कि मार्केट आपके लिए नहीं है, तो दोस्तों आप अकेले बिल्कुल भी नहीं हैं। जिसकी आप आवाज़ सुन रहे हैं इस समय, जिसकी आप वीडियो देख रहे हैं, वो आपसे ज़्यादा नुकसान खा चुका होगा अपने टाइम पे। डेफिनेटली मैं आपसे ये बात चैलेंज करके कहता हूँ। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। हमारे लिए जो हमारा टारगेट है, best we can do is कि हम फेल तो हों, we can fail but we should never stop trying. हमें ट्राई करते रहना है। Try, fail, try, fail and ultimately you will be successful, ऐसा मेरा मानना है। लेकिन दोस्तों किसी और की गलती से सीखना हमेशा थोड़ा सस्ता पड़ता है कंपेयर टू अपनी गलतियों से सीखना। मार्केट से अगर आप सीखेंगे, मार्केट को जो फीस चुकानी पड़ेगी वो काफ़ी ज़्यादा होगी। उससे अच्छा है कि अपने एक दो तीन स्टॉप लॉस की फ़ीस दे के किसी और की गलतियों से सीखा जाए। एंड जो आपका लर्निंग कर्व है दोस्तों, अगर मैं सच्चाई बोलूँ आपको तो मार्केट को सीखने में कई साल लग जाते हैं लोगों को। लेकिन अगर आप किसी अच्छे मेंटर के साथ काम करेंगे, किसी और के साथ सीखेंगे, किसी और की गलतियों से सीखेंगे, तो वो जो आपका लर्निंग कर्व है कुछ वीक्स में भी बदल सकता है। यानी आप मार्केट में पैसा कमाना चालू कर सकते हैं जल्दी। तो ऐसे के बीच एक अच्छा मेंटर होना बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो ऐसे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं stock market का webinar करता हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों को इसके बारे में मालूम होगा। मैं आपसे आज इस webinar की कुछ बातें, कुछ हाईलाइट्स, कुछ सक्सेस रेशियोज शेयर करूँगा इसी वीडियो में। पहले मैं webinar के बारे में आपको बता देता हूँ दोस्तों कि मैं ये जो webinar है वीकेंड्स पे करता हूँ, दो दिन का webinar होता है, फ़ीस इसकी टेन थाउजेंड रुपीज़ होती है। सभी डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी और ये फोटो में भी आपके सामने है। इस webinar की जो फ़ीस है दोस्तों, सबसे पहली बात ये वन टाइम फ़ीस रहती है, आप मल्टीपल टाइम्स मेरे webinar ज्वाइन कर सकते हैं, यानी ये फ़ीस भर के आप जितने मर्जी मेरे webinar ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी बात, बात दो दिन की बिल्कुल भी नहीं है, आपको जो दो दिन के बाद सपोर्ट मिलता है, जो आप सोच रहे हैं, जो आपने सीखा, सीख के जो आपने सोचा, उसको वैलिडेट करने के लिए आपको कोई चाहिए कि आप जो सोच रहे हैं सही है या गलत है। तो जो सपोर्ट आपको मिलता है that is worth much more than the fee I am charging. अब दोस्तों मैं आपसे कुछ और बात शेयर करूंगा। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो मेरा webinar होता है इसका सक्सेस रेशियो कैसा है, जिन लोगों ने ज्वाइन किया है वो इस समय मार्केट्स में कैसा कर रहे हैं। तो इसके लिए मैंने एक दोस्तों webinar का आ, सर्वे किया था, जो मेरे पास स्टूडेंट्स रह चुके हैं उनसे। ये वो स्टूडेंट्स हैं दोस्तों जिन्होंने मेरे से एक महीना या उससे पहले सीखा है। तो लगभग 108 लोगों से मैंने ये webinar दोस्तों किया था, 108 स्टूडेंट्स ने इसका आंसर किया है। आइए देखते हैं कि कैसा रहा उन लोगों का रिस्पॉन्स, क्या उन्होंने सीखा और किस तरह मेरे webinar उनके काम आ रहा है उनकी लाइफ में, उनकी ट्रेडिंग में। आइए देखते हैं, ताकि अगर आप भी ज्वाइन करने की सोच रहे हो या आप सीखना चाहते हो तो आपको समझ में आएगा कि लर्निंग का क्या रोल होता है मार्केट में। देखिए, पहला क्वेश्चन बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड मैंने सबसे पूछा था कि how are you doing and क्या आप पहले से बेटर कर रहे हैं मार्केट में, जो आपने पहले करते थे सीखने के बाद उसमें कुछ बेटर हुआ है। तो 84% लोगों का ऐसा मानना है कि yes they are doing better. बाकी के 15% लोग अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं। अगेन दोस्तों, मार्केट में हर कोई पैसा कमाने लग जाएगा तो फिर तो market is a zero sum game, market में पैसा आएगा कहाँ से। बट येस, अगर 5% एक्चुअल में कमाते तो मेरे से सीखने के बाद 84% आर डूइंग बेटर। दूसरा सवाल दोस्तों मेरा ये था कि ये जो मैं टॉपिक्स कवर करता हूँ webinar में, आर दे प्रैक्टिकल, क्या वो आपको रियल ट्रेडिंग में काम आते हैं? तो देखिए, मैं और भी बहुत सारे वेबिनार्स वगैरह खुद भी ज्वाइन कर चुका हूँ अपने टाइम पे, और मैं और भी बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो मार्केट्स को सिखाते हैं। लेकिन लोग आपको सिखाएंगे exponential moving average, chart, indicator, 80 के ऊपर बेचो, 20 पे खरीदो, बट ये सब चीज़ें एक्चुअली आपके मार्केट में पैसा कमाने के काम नहीं आती। अगर ये सब काम आती होती तो फिर तो एक टेंथ क्लास का बच्चा भी पैसा कमा लेता। तो जो टॉपिक्स हम कवर करते हैं, क्या करते हैं, वो डिटेल में कुछ लिखे हुए हैं, कुछ मैं आपको webinar में ही बता पाऊँगा। But yes, 92% people felt कि जो टॉपिक्स कवर किए गए उनके प्रैक्टिकली पैसा कमाने में काम आ रहे हैं। तीसरा सवाल दोस्तों, जो webinar के बाद सपोर्ट मिलती है उसके ऊपर था, क्या उनके कोई डाउट्स रहे तो क्लियर नहीं किए गए ऐसा कुछ। तो 87% लोगों ने इसका आंसर दिया है कि पूरा फुल उनको सपोर्ट मिला है और हमेशा उन्होंने कोई भी क्वेश्चन पूछा है तो उनको रिप्लाई आया है। 13% लोगों को हमेशा कोई ना कोई गिला शिकवा रहता है, शायद कोई रह गया होगा मेरी तरफ से।
अगला सवाल था दोस्तों कि जो हमारे टीचिंग्स थी, जो वे webinar का कंडक्शन का वे था, वो किस तरह लोगों को अच्छा लगा, अच्छा लगा कि बुरा लगा। तो 64% लोगों को लगा कि जो webinar था वो अच्छा लगा उनको, the way it was conducted. Finally दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग सवाल, मैंने उनसे पूछा कि क्या उन्होंने अपनी फ़ीस रिकवर कर ली है आप आफ्टर लर्निंग। तो इसका आंसर 32% लोगों ने बोला हाँ उन्होंने कर ली है। 24% लोगों ने कहा उन्होंने कर ली है विथ माय हेल्प, क्योंकि मैं webinar जो अटेंड करते हैं उनको कुछ ना कुछ हेल्प करता हूँ। यानी आधे से ज़्यादा लोगों ने, ऑलमोस्ट 65% लोगों ने अपनी फ़ीस रिकवर कर ली है। कुछ लोग हैं अभी जो अभी भी लर्न कर रहे हैं, अगेन ये भी कर लेंगे विथ टाइम, इनको मेरा सपोर्ट मिल रहा है। एंड लास्ट क्वेश्चन वॉज कि क्या वो लोग ऐसा सोचते हैं कि webinar अटेंड करना वर्थ इट है और क्या वो दूसरों को रिकमेंड करते हैं मेरा webinar ज्वाइन करना। तो 77% लगभग लोगों ने इस चीज़ का आंसर भी हाँ में भरा है। यानी जितने लोग अटेंड कर रहे हैं उसमें से 77% लोग ऐसा मानते हैं कि webinar वॉज वर्थ अटेंडिंग और वो बाकियों को रिकमेंड करते हैं अटेंड करना। बाकी कुछ लोगों का 13% लोगों का ऐसा मानना है कि self study is also an option, but yes if you can attend you should attend. यानी ऑलमोस्ट 90% लोगों को webinar अच्छा लगा और वो दूसरों को रिकमेंड करते हैं। तो आपने देखा कि किस तरह मैंने आपके सामने अपने webinar की सच्चाई रखी। ऑलमोस्ट 70 टू 80 टू 90% पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। 70% लोग तो ऐसे भी हैं जो अपनी फ़ीस रिकवर कर चुके हैं, जो कि एक बहुत ही नॉमिनल फ़ीस है, एक स्टॉप लॉस के बराबर फ़ीस है। तो दोस्तों अगर आप भी मुझसे stock market सीखना चाहते हैं तो आप मेरा webinar ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट webinar जो है इस वीकेंड पे है। उसके अलावा आप मेरे को कॉन्टैक्ट करना चाहें, कोई भी क्वेरी हो तो फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर ये आपकी स्क्रीन पे मैंने लिख दिया है, seven three five triple nine eight four five six. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मार्केट को सीखने में इंटरेस्ट आया होगा इस वीडियो को देखने के बाद। और सीख के ही कामकाज कीजिए, बिना सीखे मत कीजिए, क्योंकि 5% नहीं कमाना है आपको, 5% के अंदर कैसे आना है वो आपको खुद सोचना है। मुझसे जुड़ना है, खुद से सीखना है, किसी और से सीखना है, मगर सीख के ही काम करना है। Thank you guys.